तो नए कानून जो हैं वो कैसे बनते हैं अब उसके बारे में हम लोग जानते हैं पार्लिमेंट का बहुत एहम रोल होता है लोज बनाने बहुत सारे ऐसे तरीके हैं जो की लिये जाते हैं करे जाते हैं और अलग अलग गृप्स जो सोसाइटी के हैं वो जो हैं खास्त और से पर्टिकुलर लॉग होनी चाहिए उसकी एक्टेसे उनकी तरफ से डिमांड आती है एक बहुत एहम जो पार्लिमेंट का है वो उसका यह है कि उसको हर एक की जो प्रॉब्लम लोग फेस कर रहे हैं उसके प्रतित सम्धी दूशील कोना होगा जैसे एक एक्जामपल हम आपको स्टोरी के माधिल से बताते हैं कि कैसे जो डॉमेस्टिक वाइलेंस होती है उसका मुद्दा जो है वो पार्लिमेंट की ध्यान में लाया गया और फिर एक प्रक्रिया अपनाई गई ताकि यह जो मुद्दा है इसको एक कानून के रूप में क जाए तर दौर ज्यार जाद तर उसको एक था कोई प्रफ जाएल का यह ऑन्जीर्य जो बाज्चति है फिसी भी तरीके कि हो सकती है जद फिजिक ली आपने अपने वाइफ हैं उनको मारा है या या एमोशनल तर पर उनको आप परेशान कर रहे हैं जो अगर आप अपनी व प्रोटेक्शन वोमेन तक लिया गया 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 है कि अप्री जो लाया गया कि हमें ये मेली ये समझना होगा कि जो डुमेस्टिक है उसका मतलब क्या होता है सारी वमेन जो कि अगयते हैं अब तक रहती हैं या रहती आरेंगे साथ में एक सामुहिक परीवार में जहां पर के मेम जो है वह वोईर्लिन्स जो है करता है एक तरे से भाड़ अतर घर यूप आर्मनों इदेखने को या सुनने को मिला ओगां आपको तो आपकी जो एक्स्ट बुक है इसमें एक स्टोरी के माध्यन से आपको बताया गया है कि तरीके से डुमास्टिक वोयलन्स होती है एक लेडी बात करें वो कहती है कि शाजिया तुमने आज का नियुस्पेपर पढ़ा आज बहुती बड़ा दिन है लेडी के लिए तो दूसरी लेडी कहती है कि खाली लेडी के लिए ही नहीं बलकि ऐसे घर जहां पर अब हिंसा नहीं होगी इससे क्या होगा हर एक के धर को फायदा होगा एक लेडी का नाम कुसुम है एक लेडी का नाम शाजिया है तो जो शाजिया है वो कुसुम से कहती है कि बहुत समय लग गया इस कानून को पास होने में इसको तो जो है बहुत पहले बन जाना चाहिए था ये जो है हमारी जरूरत थी कुसुम और शाजिया दोनों जो है एक विमन और्गनाइशन के लिए काम करती हैं वो याद कर रही है कि कितना लंबा सफर तै किया उन्होंने तब जाके ये प्रोटेक्शन आफ लुमें फॉमेंस्टिक वॉयलेंस एक पास कुआ मैं और इसे आगे बरदाश नहीं कर सकती पर मैं कहां जाओं मुझे मेरे पेटे और बखु के द्रारा प्रकारित किया जाता है बोल कर वो मेरे को जो हैं गालियां बखते हैं या से कहते हैं बोल बोल की वो मेरे को परिशान करते हैं मेरे को मेरे bank account तक कोई access नहीं है, यहां तक कि उन्होंने मेरे को घर से निकाल दिया, मैं पुलिस के पास नहीं जाना चाहती, लेकिन मैं इस violence को रोखना चाहती, और मैं उस घर से बाहर नहीं जाना चाहती, जिस घर में मैं रह रही है, अब क्या हुआ, यह जब पहले की बात तो इसमें कोई है ही नहीं, तो पूरे 1990s के दोरान जो है, इस नए law की जो मीड थी, वो अलग अलग फोरुम में उठाई थी, जो विमन्स थी, अब वो जो है, एक तेसे प्रोटेस्ट कर रही थी, तो हमने बहुत सारी और लेडी जो है, उनकी जो बाते हैं, उनको सुना, ह कि जो हां के हस्बंड रहते हैं, उनके सब पर और कानली में एमर जाते हैं, उसमें वो भी रह सकें, तो यहां तक कि चाहिए वो टेम्टरेरी रिलीव लेगिन उनको चाहिए, और हमें एक नया सिविल लौ चाहिए इस मुद्दे को एड्रेस गरेज कर ने निचीन फोरुम में इतने सारे discussions हुए, consultations हुए, finally जो है, draft किया गया, एक domestic violence bill, यानि कि prevention and protection bill, अब इस bill को जो है, पूरी दर से circulate किया गया, अब इसमें जो है, क्या रखी की definition जो domestic violence की थी, कि इसमें physical, economic, sexual, verbal, emotional abuse शामिल होना चाहिए, law में जो है, हार women को cover करना चाहिए, जो shared domestic space में रहती है, उनको protect करना चाहिए, बाहर निकाल देने से, कि जैसे सब परिवार बाले रह रहे हैं, विमेन को बाहर निकाल दिया है, या monetary relief के बारे में जो है, इन सब चीजों को जो है, लोगों ने concern किया, तो जो women's movement था, वो जो है, अब क्या मांग रहा था, अलग-अलग meetings हरी हो दिखारी थी, अलग-अलग organizations में, तो जो women's movement था, वो चाह रहा था कि एक नया कानुन बने domestic oil space, government को जो है, इसको parliament को बहुत ज़ल लाना चाहिए, फाइनली जो है, बिल पास introduced हुआ, पारलिमेंट में 2002 में, पर बिल वैसा नहीं था, जैसा वो चाह रहे थी, हमें, जिस तरीके का बिल मिल रहा था, लेडीज ने कहा नहीं, हमें उसका oppose करना परेगा, एक press conference करते हैं, और online petition भी जो है, उसको start करते हैं, बहुत सारी women organizations, national commission, जो women की थी, उनोंने parliamentary standing committee होती है, इसमें बहुत सारे submissions की है, तो, finally, just team members ये parliamentary standing committee के, उनके सामने उनने कहा कि ये जो present will है, इसको बदलने की जरूवत है, हम जो है, जिस तरह की domestic violence की definition को दी जा रही है, उसके बिलकुल पूरी तरह से सहमत नहीं है, लौको जो है, टेंपरी जो है, उनको submit किया राजे सभा में, साथी साथ उनको लोग सभा में मिलाया गया, कमिटी की जो report थी, उसने जाधा तर demands जो थी, women's group की, उनको accept कर लिया था, finally, एक नया बिल लाया गया, जिसको reintroduce किया गया, पार्लिमेंट में 2005 में, जब ये दोनों जो houses थे पार्लिमेंट के, इनकी दारा पास कर दी गई, तब ये जो है, प्रेसिजन को भीजी गई, उनके consent की, तो जो protection of women from domestic violence act था, फिर वो फाइनली लागो हुआ, 2006 में, अब 2006 October में जो है, एक press conference होई, उसमें पूछा जाया था, ये नया कानून क्या है, तो उन्होंने कहा कि ये जो नया कानून है, इस अपने आपने सबसे पहला है, जो women's right को जो है, रिकोगनाइस कर रहा है, कि एक उनको violence free home मिलना चाहिए, comprehensive definition जो है, domestic violence की उसमें दी गई, ये एक civil law है, जिसमें relief प्रवाइब किया जाएगा, उन मारत नाखों संक्याँ में जो women है, उनको चाहें वो wives हो, mother हो, daughter हो, sisters ह जो कि अपने घर में हिंसा से प्यूलित है, ये law जो है, अपने आप में एक बहुत बड़ा step था, क्योंकि इसमें पहचान मिली थी, यानि कि women के अधिकार को, कि वो एक shared household में रह सके, उसको protection मिल सके, ताकि उसके साथ और दुबारा हिंसा नाखों, उनको monetary relief मिलेगा, ताकि जो अपने उनके खर्चे हैं, वो उसको उठा पाएं, साथ साथ मेडिकल खर्चे जो हैं, फिर वही दोनो लेडी दापस में कहती हैं, चलो अब एक दूसरी लंबी जर्नी शुरू करते हैं, में किया जर्नी थी, अब गौर्मन को जो है, इस चीज को ensure करना होगा, कि ये जो लाया जाएं और आब इसको लागु किया जाएं, ज्यादा तर जो विमन हैं, जो वाइलन्स फेस करती हैं, ये अब्यूस की जाती हैं, उनको विक्टिम के तौर पे देखा जाता है, पर विमन जो हैं, वो स्ट्रेगल करती हैं, अलग-अलग तरीकों से, ताकि इन सिच्व से हो, एक तरसे अब किसी तरसे सर्वाइब कर जाएं, इसलिए जादा एक्टिवेट ही था, कि उनको जो है सर्वाइवर के तौर पे देखा जाएं, ना कि विक्टिम के तौर तो आपने ये जो पूरी उपर एक्जाम्पल दिया था, अगर इसको समझ में आया, तो ये एक क्लियर होती है कि जो सिटिजन है, उनका बहुत एहम रोड होता है, पारलिमेंट को एक अलग-अलग तरीके से मदद करने का कि वो जो हैं, फ्रेम कर सकी, यानि कि लॉज को फ्रेम करने के लिए उसको लोग काफी हेल्प करते हैं, तो कि जिस तरीके के लोग हैं, उनकी जो उनको अलग-अलग प्रॉब्लम्स को भान में रखते हुए पारलिमेंट को फ्रेम करता है, अगर आग चाहते हैं कि कोई भी लॉज एक नया कानून की जरूरत है और उसको पासोच किया जाए, तो हर स्टेश पे प्रक्रिया कि जो सिटिजन हैं, उसकी आवाज जो है, वो बहुत महत्पूर होती है, यानि जब तब पॉब्लिक आवाज नहीं उठाएगी, तब तक कैसे बता चलेगा कि इस कानून की बहुत जादा जरूरत है, या नया कानून लानी की जरूरत है, अब यह जो आवाज है, हम किसके तू मिल सकती है, हम टीव रिपोर्ट के तू कर और भी लाज हैं, जैसे कि अनकॉपलर और कॉंट्रोवर्शल लाज, वो करते हैं अगले वीडियो,